हेलो दोस्तों, वेलकम. आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं जो 30 परसेंट crypto के ऊपर टैक्स लिया गया है, इस टैक्स के ऊपर क्या ज़्यादा कन्फ्यूजन निकलकर सामने आ रही है और बहुत सारे लोगों को बहुत सारा कन्फ्यूजन हो रहा है, बहुत सारा सवाल निकलकर सामने आ रहा है। तो, तो हम इस वीडियो के माध्यम से आपके सारे कन्फ्यूजन दूर करने का प्रयास करेंगे। सबसे पहली बात है कि जब से 30 परसेंट टैक्स का अनाउंसमेंट किया गया है हमारे फाइनेंस मिनिस्टर के थ्रू, तो लोगों को बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो गई। सबसे पहला कन्फ्यूजन कि थर्टी परसेंट जो टैक्स लगेगा ये किसके ऊपर लगेगा, ट्रेड के ऊपर लगेगा या फिर फंड के ऊपर लगेगा या फिर प्रॉफिट के ऊपर लगेगा या ट्रांसफर के ऊपर लगेगा। तो ये चीज़ें कन्फ्यूजन है कि आखिर ये थर्टी परसेंट का जो टैक्स लगेगा ये किसके ऊपर लगेगा। तो सबसे पहली बात है कि थर्टी परसेंट का जो टैक्स लगेगा ये ना ट्रेड के ऊपर लगेगा, ना आपके फंड के ऊपर लगेगा और ना ही आपको ट्रांसफर के ऊपर। ट्रांसफर के ऊपर जो है सो अलग फंड लगेगा। यहाँ पर जो क्लियर है ट्रांसफर के ऊपर नहीं लगेगा, ये अलग फंड लगेगा, बट जो आपका यहाँ पर प्रॉफिट के ऊपर फंड लगेगा। यहाँ पर क्लियर है कि आपका जो थर्टी परसेंट का टैक्स लिया जा रहा है गवर्नमेंट के थ्रू, ये आपको प्रॉफिट के ऊपर लिया जाएगा। प्रॉफिट का मतलब है कि अगर आप यहाँ पर ट्रेड करते हैं, सपोज कीजिए कि आप यहाँ पर सौ रुपये का ट्रेड करते हैं, ठीक है, सौ रुपये का कोई कॉइन आपने बाय किया और बाय करने के बाद ट्रेड करके आपका टोटल एसेट्स जो है वो आपका डेढ़ सौ रुपया हो गया, तो आपका जो यहाँ पर प्रॉफिट है पचास रुपया, इस पचास रुपया के ऊपर जो है थर्टी परसेंट का टैक्स लगेगा, मतलब कि थर्टी परसेंट आपको यहाँ पर देना पड़ेगा, पंद्रह रुपया आपको यहाँ पर देना पड़ेगा। तो ये क्लियर कट है। तो उम्मीद है इस चीज को आप समझ गए होंगे कि टैक्स जो है आपको सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट के ऊपर देना पड़ेगा। दूसरा जो हमारा सबसे ज्यादा कंफ्यूजन निकल कर सामने आ रहा था वो है कि हम टैक्स जो हमारा काउंट होगा ये कब से होगा, ठीक है। कोई कोई बोल रहे हैं 2023 से होगा, कोई कोई बोल रहे हैं 2022 से होगा, ठीक है। तो यहां पर मैं क्लियर कर दूं कि टैक्सेशन जो होगा, जो आप टैक्स फिलअप करेंगे ये 2023 से होगा, बट उसका जो असेसमेंट ईयर होगा ये 2022 से होगा, एक अप्रैल 2022 से होगा। तो इसलिए इस कंफ्यूजन मत रहिए,
इसलिए इस कंफ्यूजन मत रहिए कि मुझे जो टैक्स देना होगा ये 2023 में देना होगा। आपको जो टैक्स देना होगा वो 2022 में हुए ट्रांजैक्शन के ऊपर जो टैक्स देना होगा वो 2023 में देना होगा, ठीक है। तो उम्मीद है इस चीज़ को आप समझ गए होंगे। ये है 2022, अभी 2022 चल रहा है। एक अप्रैल से जो भी आप ट्रांजेक्शन करेंगे हर ट्रांजेक्शन के ऊपर जो है सो आपको 2023 में टैक्स देना होगा। क्लियर कट आपको यहाँ पर फिलअप करना होगा।
तो ये चीज़ उम्मीद करता हूँ ये चीज़ क्लियर हो गई होगी, ठीक है। और खास करके जो लोग इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं, जो पर डे काफ़ी ज़्यादा ट्रेड करते हैं, काफ़ी ज़्यादा कॉइन में ट्रेड करते हैं, उसको तो अभी से ही एक लेजर चार्ट बना के रखिए, ताकि जब भी आपको टैक्सेशन 2023 में करना पड़े तो आपके सामने क्लियर डाटा हो कि मुझे लॉस कितना हुआ है और प्रॉफिट कितना हुआ है, ठीक है। क्योंकि लॉस और प्रॉफिट से आप यहाँ पर क्लियर देख पाएंगे कि मेरा प्रॉफिट इतना हुआ है तो इतना के ऊपर मुझे, मुझे टैक्स देना है। इसलिए मैं कहता हूं कि आप इस कंफ्यूजन मत रहिए कि अभी एक साल का टाइम है, आप अभी से डाटा को तैयार रखिए, अभी से जो आपका लॉस एंड प्रॉफिट है उसका हिसाब किताब रहिए, ताकि जब नेक्स्ट में आपको टैक्स देना पड़े तो आपके लिए चीज़ें आसान हो जाए। नेक्स्ट कंफ्यूजन की बात करता हूं कि नेक्स्ट जो लोगों का कंफ्यूजन निकल कर सामने आ रहा है कि हम टैक्स को फिलअप कैसे करेंगे, टैक्स जो फिल करेंगे ये कैसे करेंगे। तो आपको यहाँ पर कंफ्यूज करने की कोई जरूरत नहीं है। टैक्स का फिलअप करने में जब 2023 में आप फिलअप करेंगे तो आपके सामने अलग से स्लैब आ जाएगा जो अभी तक स्लैब नहीं है। आसानी से आप स्लैब में वहाँ फिलअप कर, कोई भी सीए को पकड़िए, आपको 500 से लेकर हज़ार रुपये में भी फिलअप करते होंगे तो आपको पता होगा।
हज़ार रुपये के आसपास में आपको सीए मिल जाएगा, वो आपका फिलअप कर देगा। तो आपको यहाँ पर टेंशन करने की जरूरत नहीं है, टैक्स स्लैब फिलअप करने का स्लैब अपने आ जाएगा। अगर आप अपने से फिलअप कर सकते हैं तो अपने से कर सकते हैं। दोस्तों इसके साथ साथ एक और कंफ्यूजन निकल कर सामने आया है जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि चलो गवर्नमेंट ने बता दिया कि मुझे तीस परसेंट के ऊपर जो है हम टैक्स लेंगे, इनकम टैक्स, ठीक है, बट कितने इनकम के लेंगे रे, एक रुपया का लेंगे या एक लाख का लेंगे या फिर पाँच लाख का लेंगे, तो ये अभी तक चीज़ें क्लियर नहीं है। यहाँ पर मैं आपको क्लियर कर दूं कि गवर्नमेंट ने कहीं भी नहीं बताया कि हम जो एक लाख के ऊपर लेंगे या पाँच लाख के ऊपर लेंगे, इतना ज़्यादा प्रॉफिट होगा तभी हम टैक्स लेंगे। तो ये आपको मान के चलना होगा कि आपका प्रॉफिट चाहे तो एक रुपया हो या फिर एक लाख हो या पाँच लाख हो या दस लाख हो, आपको जो है सो टैक्स देना पड़ेगा। अगर आपको प्रॉफिट होता है एक रुपया का तो आपको तीस पैसा जो है सो प्रॉफिट देना होगा, तो तीस पैसा जो है सो आपको यहाँ पर टैक्स देना होगा। अगर आपका एक लाख रुपया का होता है तो आपको यहाँ पर तीस हजार रुपये का टैक्स देना होगा। तो ये आप मान के चलिए। हालांकि इसका नोटिफिकेशन जो है, जब इसका क्लियर बिल आ जाएगा तो वहाँ चीज़ें क्लियर हो जाएगी कि कितने के ऊपर टैक्स लिया जाएगा। और अगर इसका कोई मेंशन नहीं होता है तो इसका मतलब ये हो गया कि आपको जितना भी प्रॉफिट होता है, चाहे एक रुपया का प्रॉफिट हो या एक करोड़ का प्रॉफिट हो, हर एक प्रॉफिट के ऊपर आपको तीस परसेंट का टैक्स देना होगा। ये क्लियर कट आपको मान के चलना होगा। दोस्तों नेक्स्ट सवाल की बात करता हूं कि जो हम ट्रेड करेंगे crypto में जो ट्रेड करते हैं ये किस पेयर में करना जो है सो सही रहेगा, ठीक है। जैसे कि पेयर आपको पता है कि कुछ लोग ट्रेड करते हैं बिटकॉइन से करते हैं, बीटीसी से करते हैं, कुछ लोग आईएनआर से ट्रेड करते हैं मैक्सिमम लोग, कुछ लोग जो है सो यूएसडीटी से करते हैं, ठीक है। अलग अलग पेयर है, कुछ लोग बीयूएसडी, बीयूएसडी से करते हैं, ठीक है, बहुत सारे पेयर है। तो आपको यहाँ पर किस पेयर में ज़्यादा करना प्रॉफिट रहेगा, तो देखिए मैक्सिमम जो सबसे ज़्यादा फेवरेट है और हमारा जो फेवरेट है वो है यूएसडीटी, क्योंकि यूएसडीटी जो है सो ग्लोबल एक्सेप्टेंस होता है। लेकिन अगर आप crypto, अगर, लेकिन अगर आप इंडिया में हैं तो इंडिया में आईएनआर से भी कर सकते हैं, वो भी आपका सही रहता है, ठीक है। लेकिन हम, मेरा जो सबसे ज़्यादा फेवरेट है यूएसडीटी, क्योंकि यूएसडीटी काफ़ी हद तक स्टेबल है, आपका लॉस ऑफ प्रॉफिट को काउंट करने में आसानी हो जाता है। उससे भी ज़्यादा आसानी आपको आईएनआर में होता है कि आईएनआर तो बिल्कुल स्टेबल है, यूएसडीटी तो थोड़ा सा एक दो रुपये पाँच रुपये के आसपास जो है सो फ्लक्चुएट करता है कभी कभी, बट ये आईएनआर जो है सो हमेशा स्टेबल है। तो आपको काउंट करने में ये दोनों पेयर जो है सो काफ़ी अच्छा होता है, आप यहाँ पर कर सकते हैं। लेकिन जब टैक्स के बाद आरबीआई के द्वारा सीबीडीसी लॉन्च कर दिया जाएगा, यानी कि central bank, central bank digital coin launch कर दिया जाएगा, तो सभी प्रेफर कीजिएगा इसी कॉइन से यहाँ पर ट्रेड कीजिएगा, क्योंकि अगर आप इंडियन एक्सचेंज में ट्रेड करते हैं तो सीबीडीसी के द्वारा आपको कंपलसरी भी हो जाएगा। हो सकता है इन फ्यूचर में गवर्नमेंट के द्वारा बता दिया जाएगा कि अगर आप इंडियन एक्सचेंज में ट्रेड करते हैं तो आपको सीबीडीसी पेयर में ही ट्रेड करना होगा, तो उस टाइम आपको सीबीडीसी पेयर में ट्रेड करना होगा। बट अभी तक जब तक सीबीडीसी नहीं आया तब तक आप प्रीफर कीजिए कि आईएनआर पर ट्रेड में, आईएनआर में ट्रेड कीजिए या फिर यूएसडीटी में ट्रेड कीजिए, ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा आसान होगा। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं कि आपका जो कंफ्यूजन होगा वो यहाँ पर काफ़ी हद तक क्लियर हो गया होगा। फिर भी कोई डाउट्स है, फिर भी कोई कंफ्यूजन रहता है तो आप हमारे जो टेलीग्राम ग्रुप है उसको जाकर जरूर ज्वाइन कीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर आपको अलग-अलग चीज़ों की जानकारी, जो भी नोटिफिकेशन रहता है, जो भी न्यूज़ रहता है, जो भी छोटा-मोटा ट्यूटोरियल या अपडेट रहता है वो आपको टेलीग्राम ग्रुप मिलेगा। तो मेक श्योर टेलीग्राम ग्रुप जरूर जाकर ज्वाइन कीजिएगा, उसका लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर आप डायरेक्टली ज्वाइन कर लीजिएगा। और इसके साथ साथ अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाकर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस टाइप का जो भी अपडेट रहेगा वो आपको टाइम टाइम मिलता रहेगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thanks, take care, bye bye.